हेलो फ्रेंड, गूट आप्टर नून, वेलकम टू यूटूब चैनल कंट्रक्शन मेनेजमेंट, फ्रेंड, आज का वीडियो का टोपिक है, वाट इज डोका बीम्स, इस वीडियो से पहले इसका फोल्डिंग के बारे में बताया था, और अल्मुनियम बीम के बारे में बता पहले था, तिन चार तरह का वीडियो बना हुए, जो सिलाप में काम आता है, आज की वीडियो के बारे में आजवात करेंगे, कि डोका बीम क्या है, कैसे लगा जाता है, कैसे इस्तेमाल किया जाता है, तो डोका बीम जो है कंपनी कोई साज में परवाइड करती है, 490 में प परवाइड करती है, 450 में परवाइड करती है, 330 में परवाइड करती है, जो आपके सामने लगा हुआ है, फ्रेंड, किस तरह से आसानी से जो है कि शिलाप पन सकता है, हर आदमी जो है कि आसानी से काम करने के लिए सोचता है, यह material बहुत अच्छा material है, और इसका center to center spacing जो है 40 cm है, 40 cm में लगा करके उसका और इसको ply मार करके उस पर स्टील बाढ़ा गया है, और बाढ़ करके और इसको casting किया जाएगा, सामने देख रहा है, पूरा डोका बीम, इसी को डोका बीम बोलते हैं, यह डोका material है, यह डोका बीम है, इससे जो है कि हम वाल भी बना सकते हैं, horizontal में सिलाप हो गया है, और vertical कर देंगे, खाड़ा कर देंगे, तो इससे यह इसको इससे वाल भी बन सकता है, सेटर बहुत मजबूत होता है, इसमें कोई तरह का doubt वाली बात नहीं होता है, कितना भी weight डालेंगे, कितना भी load डालेंगे तो इसको कुछ फरक नहीं पड़ता है, लेकिन इसका alignment जो है कि proper, जो है न, proper होना चाहिए, फिर बाद में concreting के time में problem बन सकता है, तो फ्रेंड, चैनल पर बहुत सारे वीडियो बने हुए हैं, जो को ट्रक्सनल लाइन से जुड़े हुए हैं, और भी अच्छा अच्छा टॉपिक है, छोटा छोटा टॉपिक है, और हर तरह से मुश्किल काम को आसान बना सकता है, देख लिजए सामने, पूरा डोका बीम का सिलाब हुआ है, इसको D-sutter करने के लिए देखिए मसीन लगा हुआ है, हैड्रोलिक सिस्टम है, यह हैड्रोलिक से चलता है, इसको D-sutter करने के लिए इसको उठाएंगे, उठा करके और फुरा जो पेरिप्रफ्स है .. उसको निकाल दे पेरिप्रफ्स दूरा है, उसको भी आप देख सकते हैं वाटर्ीस्ट्वपर क वेडियो बना हुआ है बहुत बाधिझेल बाविडियो आप आकरके देख सेबलेगे इसे पहले चैनल का अगर सब्सक्राइब नहीं कि हैं तो सब्सक्राइब करके पेल आइकन को प्रेस कर लें तब ही आपको कोई भी वीडियो बनेगी उसका नुटेफिकर सान आप सुपरी लोगों को मिलती रहेगी देखिए पूरा जो है डोका मट्रियल है डोका बीम है इसी को डोका बीम बोलते हैं सामने पूरा लाइन से आप देख सकते हैं पूरा लाइन से मैं देखा देता हूँ यह हर आदमी अपने पास यह माट्रियल ने रखता है रेंटल माट्रियल है रेंट में आया हुआ है जिसका रेंट है वो फिर इसको डिस्टर करके और फिर इसको वापस रिटर्न कर दिया जाएगा सिलाब खतम होने के बाद से हुआ हुआ हो इसको पर शिया है राद पीघन भीघन कर फचेता है साथ बाद कर दो कि अवरा आस भीघन से भीघन कर दो हुआ है इसको कैसे लगाया गया है, कैसे इंटलेशन किया गया है, आप पूरी तरह से देख लिजिए तो फ्रेंड यही डोका बीम इसको बोलते हैं, डोका का मट्रियल है, डोका का बीम है, इसे वाल भी बन सकता है, शिलाभ भी हो सकता है, टेबल फॉर्म भी बन सकता है, तो फ्रेंड इस वीडियो में बस इतना ही जानकारे देंगें, वीडियो ग़र अच्छा लगता है तो इसको लाइक किज़े, शेयर किज़े, और चैनल प्र ने हैँ तो चैनल को कि प्रेस कर लिजिए ताकि ऐसे वीडियो आप सभी भाईयों को नोलेज मिलती है कि वाटर इस्टपर कैसे लगता है वाटर पूफिंग कैसे होता है फॉम वाटर पूफिंग रूफ में कैसे होता है बहुत सारे वीडियो बने हुए हैं चेनल पराब आएंगे काम किस तरह से होता है जो जल्दी होने वाला हूँ तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही बस फिर मिलेगा अंगले वीडियो में तब टेक के लिए थेंक्स एंड टेक केर